रेलवे एम्प्लॉयज एसोसिएशन के ही माध्यम से क्यों नहीं हो, लेकिन आज हम अपना अपने समाज का एक मंच के रूप में हम एक दूसरे का चेहरा देख कर कर करके अपनी बातों को सरकार को बताने के लिए सरकार कोर्ट जो फैसला दिया है उस फैसला के लिए जो हमारे S C S T के खिलाफ है उसके न्याय लेने के लिए आज हम यहाँ उपस्थित हुए हैं। इस अवसर पर हम अपनी ओर से आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और बधाई देते हैं। आज हमारे बीच baba Bhimrao Ambedkar साहब का जो दिया हुआ संविधान है, उस संविधान के बल पर आज हम गर्व के साथ इस देश में इस मंच पे खड़े हैं। यह बात सही है कि आज baba Bhimrao Ambedkar साहब इस संविधान के रचयिता हैं। Baba Bhimrao Ambedkar साहब को कितना दुख झेलना पड़ा, किस परिस्थिति में वो उन्होंने आगे पढ़ाई किया, किस परिस्थिति में हम लोगों के लिए उनको कुर्बानियां देनी पड़ी, ये आप सब लोग, हम सब लोग जानते हैं। एट्रोसिटी के बारे में भी बोलते हैं। पहले baba साहब के क्या संविधान के बल पर हम यहाँ खड़े हैं उनके बारे में बोलने दीजिए। दलित एट्रोसिटी एक्ट तो बना है, उसके बारे में तो बोलेंगे ही। तो आज हमें हमारे साथी दलित एट्रोसिटी एक्ट के बारे में बता रहे थे, जिसको कोर्ट ने खत्म करने का और सरकार के द्वारा रिव्यू पिटीशन फाइल करने की बात कही जा रही है। आज ये दलित एट्रोसिटी एक्ट है। आज हम लोग ये दलित का चेहरा S C S T ने के S C S T दलित को बदल कर कर करके S C S T जो है अनुसूचित जाति रखा गया है, दिया है। आज हम लोग चाहे पार्टी कोई भी हो, पार्टी का नेता कोई भी हो, हमारा दलित सेना है। हमारे दलित सेना के तरह और भी बहुत से जो आ, हमारे इस देश के दलित लीडर हैं, बहुत सेना बनाए हुए हैं। आज हम लोग पार्टी से हट कर करके, जात पात से हट कर कर करके आज हम लोगों को एक होकर कर करके इस देश के ताकत के सामने में ताकत लगाने की जरूरत है। आज इस देश का जो अनुसूचित जाति का ताकत है, जो दलित का ताकत है, इस ताकत के खिलाफ में भले ही कोर्ट, भले ही कोई सरकार इसकी मदद, इनको मदद करे या नहीं करे, लेकिन आज पूरे देश में यह ताकत दिखलाने का काम किया है कि इस दलित को कोई दबाने वाला नहीं है और दबाने से ये दलित वर्ग का लोग दब नहीं सकता है। आज हमें काफी दुख है कि कोर्ट ने इस तरह का फैसला दिया। अर्जुन मेघवाल साहब हैं, मंत्री हैं, फगन कुलस्ते साहब हैं, हमारे बीच में काफी सभी हमारे दलित वर्ग समाज के सांसद हैं। हम लोग गए थे, प्रधानमंत्री जी से भी मिले और मिल कर कर करके अपनी बातों को सभी पार्टी के सांसदों ने, नेताओं ने रखा। सरकार के तरफ से भी आश्वासन मिला, लेकिन सरकार का काम है सरकारी तौर पर राजकाज चलाना। हमारा आपका जो अधिकार है, ये अधिकार मांगने से नहीं मिलता है, बल्कि छीनने से मिलता है। हम लोग छीनने का काम करेंगे तभी हमको हमारा अधिकार मिलेगा। आज baba Bhimrao Ambedkar साहब का प्रतिमा इसी सदन में नहीं लगा हुआ था, जो काफी पहले लगना चाहिए था, लेकिन बाद में ही लगा, नवासी में लगा, लेकिन काफी लड़ाई लड़ने के बाद लगा। उस समय में भी सारे के सारे लोग कहते थे, नेता कहते थे कि भाई लगना तो चाहिए प्रतिमा, लेकिन इनके लगाने के लिए कहीं कोई ऐसा जगह नहीं है। आज हमको काफी खुशी हो रही है कि बाबा भीमराव अंबेडकर साहब का प्रतिमा वैसे जगह में लगाया गया है जो सबसे अच्छा और सबसे सुंदर, सबसे सुरक्षित जगह है। आज हम दावे के साथ में कह सकते हैं, सावित्री बहन जी बता रही थी, इनकी बात हमारी बात तो छोड़ दीजिए, जो हमारे पार्टी के, इनके पार्टी के और भी पार्टी के जो बड़े बड़े लीडर हैं, शायद आज आरक्षण नहीं रहता तो वो भी लीडर चुनाव नहीं लड़ते और जीत कर कर करके पार्लियामेंट का, विधानसभा का भी चेहरा नहीं देखते। आज ये बाबा भीमराव अंबेडकर साहब का then है। तो आज हमें काफी खुशी हो रही है, काफी गर्व है कि सभी साथियों को अपनी भावना को रखना है। बोलने के लिए तो बहुत सी बातें हैं, काम करते हैं। ये आ, क्या कहते हैं, फगन कुलस्ते साहब हैं, ये हमारे S C S T committee के चेयरमैन भी रहे हैं। हर जगह जाते हैं तो हर जगह आ, चाहे वो आरक्षण में आ, क्या कहते हैं reservation में प्रमोशन का है, चाहे वो जुडिशियली का हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में reservation का हो। आज जो पब्लिक सेक्टर है वो प्राइवेट सेक्टर में जा रहा है, प्राइवेट सेक्टर में reservation नहीं है, पब्लिक सेक्टर में है। तो आज हम लोग ये भी मांग कर रहे हैं। तो ये सारा का सारा चीज है और सभी आ, साथियों को अपनी अपनी बातों को कहना है, समय कम है। मैं इन्हीं शब्दों के साथ आज आप लोगों को हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, बधाई देते हैं। और बाबा भीमराव अंबेडकर साहब का ये then है कि हम आप सभी समाज के सभी भाई एक मंच पर एक भाई भाई के रूप में हैं। हमारा ताकत आप हैं, आपका ताकत हम हैं। हम चाहे इस सरकार से के खिलाफ हो, चाहे कोर्ट के खिलाफ हो, चाहे जिसके खिलाफ भी जाना पड़े, हम लोग अपने आ, अपने सुरक्षा के लिए, अपने मांग को मनाने के लिए हम लोग जाएंगे। हम लोग भी आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भीम, जय भारत, जय बाबा भीमराव अंबेडकर की।